अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें, सबस्क्राइब करें और शेर करना ना भूली आखें हमारे शरीर का सबसे महत्व पूर्ण हिस्सा है, जो अगर एक पल के लिए भी हमसे अलग हो जाए तो हमारी जिन्गी में अंदेरा चा जाएगा आज कल लेप्टॉप और मोबाईल के समय में हम लगातार इनी सब चीजों से हमेशा लगे रहते हैं, जिन्से हमारी आखें कमजोर होने लगती हैं आप नीचे दी गई कई कुछ टिप्स को अपना कर अपनी आखों के दिखबाल कर सकते हैं और अपनी आखों की रोशनी को हमेशा बनाए रख सकते हैं आखों की समयशा को दूर करने के लिए रोज सुबह खाली पेट पालक के पत्ते खाएं पालक खाने से आखों की रोशनी तो बढ़ती है, साथ में इन से खून भी बढ़ता है। रोज सुबह खाली पेट देशी गी और उसमें पीसी हुई मिश्री और पीसी हुई काली मिर्च मिला कर खाए। यह भी आपकी आखों के लिए बहुती फायदेमन है। जब भी बाहर से आए, आने के बाद और सुबह उठने के बाद ठंडे पानी से मूँ धोना चाहिए। दो बादाम रात को भीगो दे और सुबह छिलके उतार कर गिस ले। फिर दूद में मिला कर आखों के चारों और लगा दे। इससे आपको फायदा मेले ह। पोजन में हमेशा विटामिन A, B, C बरपूर मात्रा में लेना चीए। विटामिन A की कमी से रतोंदी नामक रोग हो सकता है। आखों को ठंड़क पोचाने के लिए खीरे के टुकडे को या फिर कच्चे आलू के टुकडे को आखें बंद करके रख सकते हैं। आखों की रोशनी को टेज करने के लिए लसुन और प्याज का इस्तिमाल रोज करें। साइज हो जाएगी। और ते तो बिंदी लगाती हैं वो अपनी बिंदी की तरफ देखें। अगर आपको अपनी दूर की नजर तेज करनी है तो खुले में बेट जाए और किसी एक बिंदू पर नजर टिकाए।